हाई फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब लोग आसा करती हूं आपसे भी बहुत अच्छे होंगे आज मैं आप सबसे टेस्टी टेस्टी खिला खिला पनीर भेज बिर्यानी की रेसिपी श्यार कर रहे हूं यह बहुत ज़्यादा जट पर बनने वाला रेसिपी और आसान तरीके से र हूल वात जरूर करें और आप सबसे हे OS अगर की चैनेल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक प Snow करें तो चलती रेजीपी स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम पनीर को फ्राइब करेंगे यह यह इस तरीके से इस बड़े बड़े पीसेँ से महीं कट यहां से मैं आधा प्याज को उठा कि साइड में राख रहा हूं तो इसे हम बाद में यूज़ करेंगी, मैं अपर यौछ खरे मसाले और करने के बाद मैंने यहां पर टामाट और हरी मिर्च नपाव दिआ हैं और अब इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, मिच पाउडर, रचिली पाउडर और डालेंगे स्वादनुसा नमक अच्छा से मसाले को आप हम भूनेंगे तो यहाँ पर मैंने डाला है पनीर भेज मसाला पनीर का जो मसाला होता है तो मैंने वहीं डाला है अब हम डालेंगे यहाँ पर कुछ भेजेज जो कि मैंने डाला है फुल गोबी, कैरेट और डाला है ग्रिन पेज याने की मटर तो इन सब को हम थोड़ा सा भून लेंगे उसके बाद इसमें डालेंगे चौपकिया हो धनिया पत्ता पुदिन पत्ता इन सब को भी भूनेंगे यह बहुत जादा जटपट बन जाता है देखिए एकी साथ में साड़ा सब्जियों को डालना है और हमें थोड़ी देर इसे पकाना है आधा कुक करना है बस हमें आधा ही इसे कुक करना है तो देख सकते तिन-चार मिनिट तक मैंने वेजेटेबिल्स को पका लिया है यह आधा पक चुका है अब हम गैस को कर देंगे बन और वेजेटेबिल्स को साइड में रख देंगे यह देखिए फ्रेंट्स राइस बनाने के लिए मैं यहाँ पर इस तरह की का बरतन का यूज कर रहे हूँ आपके पास जो भी बरतन है आप बोले सकते हैं और इस ग्लास से में मिजर्मेंट करूंगी तो मैं यहाँ पर इस ग्लास से पानी आड़ कर रहे हूँ जो इस ग्लास का एक ग्लास अगर ये बिरियानी बनाने वाली हो तो इसमें मैंने अड़ कहा है salt नमक और इसमें एक तेजपत्ता और मैंने अड़ में इड़ किया है इलाची और यह है घी तो इसमें हम घी दो तिन चमबज घी डाल देंगे उसकी बाद पानी में उबाल आने देंगे जैसे पानी में उबाल आएगा तो मैंने चावल को पहले से धोके रख दिया था भीगा के मैंने यहां पर दस मिनिट के लिए चावल को भीगा के रखा था उसकी बाद जैसे पानी में उबाल आया तो मैं चावल को इसमें आड़ कर रही हूँ फ्रेंट ये देखिए चावल जैसे आड़ होगा थोड़ा सा हलका हातों से मिक्स करेंगे और यहां पर थोड़ा सा ग्याप रखेंगे धकन का हम रखन बंद करके कुक करेंगे तो जैसे चावल हमारा 50% कुक होगा उसकी बाद मैं यहां से आधा जो चावल है उठा की दुसरे एक बतन में निकाल लूँगी तो यह देखे इस तरीके से अगर हम इस तरीके से विर्यानी बनाते हैं तो यह बहुत जट्पट बन जाता है और बहुत ज़दता तामजम करने की जरुत नहीं परती है देखे फ्रेंट्स यह देखे अब मैं इस चावल को अच्छत से पहला दूंगी अब इसके उपर मैं आड़ कर रही हूँ, कटा हुआ धनिया और पुदिना के पत्ती, और जो सबजी मैंने यहाँ पर बना के रखा था, यह सबजी यहाँ पर आड़ कर देंगे और इस तरीके से फैला देंगे, फ्रेंड्स यह देखिए, अब मैं इसमें आड़ कर रही अब निकाल के रखा था, वो राइसीस में अभी हम एड़ कर देंगे, और इस तरीके से अच्छा से फैला देंगे, तो बस है ना, बहुत ही जादा आसान तरीके से बनने वाला रेसिपी, बहुत जादा हमें ताम जम नहीं करने परती, तो देखिए, फ्रेंड्स इस तरीक करेंगे, होम मिट, बिर्यानी मसाला और घी, और अगर आप यहाँ पर फूट कलर या फिर केशर भीगा हुआ केशर डालना चाहते हैं, तो भी आप इसमें डाल सकते हैं, तो मैंने आप फूट कलर या केशर का इस्तेमल नहीं किया है, इस तरीके से हम ढ़कन को लगा करेंगे, यह देखिए, और धकन बंद करके बिल्कुल लो फ्लेम में हम इसे 15 मिनित तक कुक करेंगे, 15-20 मिनित तक हम इसे राइस को पकने देंगे, 20 मिनित की बाद गयास को हम बंद कर देंगे, और तुरंत हम धकन को नहीं को लेंगे, उसकी बाद भी हम 10 मिनित तक और व अगर आप इसमें कैवरा वाटर या फिलेवर के लिए रोज वाटर डालना चाहते तो भी आप डाल सकते हैं पर मैंने याप पर कोई भी फ्लेवर यूज नहीं किया है तो देख सकते हूं बिलकुल खिला खिला बिर्यानी बनकर हमारा बिलकुल तैयार है चलते हैं इसे सब कर लेते हैं तो यह देखिए फ्रेंट्स आप लोग भी इस रेसिपी को इस तरीके से एक बार ट्राय जरूर करें है ना बहुत ही सिंपल और आसन तरीके से बनने वाला है बिर्यानी की रेसिपी अगर आप इसे नॉन बेज बनाना चाहते तो आप पर निर के जगा यापर चि जरूर करें कमें जोरूर बोले कि यह कैसा बना है तो फ्रेंट्स मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी लेकर तब तक के लिए धन्यबाद फ्रेंट्स